नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का निज़ेटीन के सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म पर आपके साथ मैं हूँ अपड़ना मौज़म और आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत बड़ी योजना की जिसे हमारे देश के बुजर्गों को जिनकी उम्र सतर साल या उससे ज ज्यादा है कैसे इसका फाइदा मिल सकता है आपको अगर आपके घर में एक से जादा दो ऐसे बुजर्ग है जिनकी उम्र सतर या उसके उपर है तो पांच लाग का टॉप आपको इसमें मिल पाएगा साथ ही अगर हम आपको बात करें कि ऐसे बुजरुग जो पहले से ही सरकारी योजनाओं का फाइदा ले रहे हैं जैसे कि Central Government Health Scheme, Ex-Servicemen, Central Armed Police Force तो वो कैसे फाइदा ले पाएंगे उन्हें चुनना होगा या तो उनकी जो previous योजना है उसे चुनना पड़ेगा या फिर जो जन आरोगी योजना का विस्तार है उसे चुनना होगा इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि किसी के पास Private Health Insurance है पहले सही वो Private Health Insurance का इस्तिमाल कर रहा है तो वो भी इस जन आरोगी योजना को चुन सकता है कैसे यह बहुत ही सिंपल है मैं आपको इसके बारे में पूरी डिटेल दूँगी वस्तार से आपको बताऊंगी आपको इसके लिए अप्लाए करना होगा आप अप्लाए कर सकते हैं pmj.gov.in पर जाकर या फिर beneficiary.nha.gov.in पर जाकर आधार कार्ट के जरीए आपको करना होगा registration, आपके आधार से जुड़े mobile phone number पर आएगा एक OTP और आपको OTP फिर दर्ज करना होगा, OTP दर्ज करते ही पूरा process आपका complete हो जाएगा. इसके बाद आपको कुजिनों का और इंतजार करना होगा, फिर आईश्मान कार्ट को आप इसी website से डाउनलोड कर पाएंगे और इसके अलावा, अगर हम बात करते हैं कि कैसे इसके विस्तार किया गया है तो ये भी बहुत महत्तपों हो जाता है जानना, क्योंकि इससे जो बड़ी बात यह हैं कि पहले ये कंपेंड की जाती थी, ये कहा जाता था कि जो गरीब वर्ग है, ये कमजोर वर्गे बुज़ूर्ग है, सिर्फ उन्हें ही इसका फाइदा मिल रहा है, तो ऐसा नहीं है, अब किसी भी आप income group से आते हों, तो आपको इसका फाइदा मिलेगा, और सीधे अगर हम बात करते हैं, तो आईशमान भारत योजना का जो उदेशे है, करीब 55 करोड लाभारतियों को स्वास्त बीमा कवरेज मोहया कराना है, ये एक बहुती बड़ा फैसला है आपको याद होगा कि 2024 के आम चुनाओं से पहले, बीजेपी ने अपने घोशनापत्र में इस बिंदू को शामिल किया था, और सरकार बनाने के बाद, एक एकर बीजेपी सरकार की ओर से अपने उन तमाम घोशनाओं को पूरा करने का काम किया जा रहा है और ये एक बहुत बड़ा बिंदू था जिसका एलान किया गया था और लगातार हम देख रहे हैं कि सरकार बीजेपी सरकार, खासवर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी अपने हर टर्म में इस आयुश्मान भारत योजना के का विस्तार कर रहे हैं, हर बार एक नया घटक आता है और वो घटक ज्यादा लाब पहुचाने के दिशा में एक बढ़ता हुआ कदम होता है युनिवर्सल हेल्थ कवरेज के उदेश्य को हासिल करने के लिए भारत सरकार ने आयुश्मान भारत की योजना शुरू की थी, और इसका एकमात्र लक्षे ये है कि कोई भी जो कोई भी इस विकास की दौड में विकास की रेस में पीछे ना चुटे हर शक्स सरकार की दी जा रही योजनाओं का फाइदा उठा सके फिर चाहे उसमें युवा भारत हो या फिर जो हमारे घर के बुजर्ग हों घर के बड़े हों उनको भी शामिल के जा रहा है ताकि उन तक भी सरकार की योजनाओं का लाप महुचे और घर के जो बड़े बुजर्ग होते हैं उनका सबसे बड़ा कंसर्ण क्या होता है कि दवाओं का खर्चा, इलाज का खर्चा वो नहीं चाहते कि वो अपने घर के जो युवापीडी है उन पर बोज़ बने इसलिए उनके आत्म सम्मान के बनाय रखने के दिशा में भी सरकार की ओर से ये कदम उठाया गया है बहुत महत्यपूर्ण कदम है ये योजना के अगर बात करें दो घटक शामिल है पहला स्वास्त एवं कल्यान केंद्र और दूसरा ये प्रधान मंत्री जन आरोगी योजना 23 सितंबर 2018 को जारखन में प्रधान मंत्री ने इसका ऐलान किया था दूसरे घटक का और अब इसे विस्तार देने के लिए 70 और 70 प्लस के जो बुजर्ग है हमारे उन्हें शामिल किया गया है जैसा कि मैंने बताया कि इस विस्तार से करीब 6 करोड हमारे जो वरिष्ट नागरिक है उन्हें फाइदा मिलने जा रहा है और अगर कोई पहले सही आईश्मान योजना का फाइदा ले रहा है तो उसके घर के बुजर्ग को इसका फाइदा जो जन आरोगी योजना का जो विस्तार है उसका फाइदा कैसे मिलेगा तो सीधा सिंपल इसमें इसका जवाब यह है कि पांच लाग का जो एक्स्टा टॉप उस परिवार के उस मेंबर के लिए मिलेगा तीसरा सवाल कोई पहले से ही सरकारी योजना का फाइदा ले रहा हो जैसे कि गोर्मेंट हेल्ट स्कीम, एक सर्विसमेन, कॉंट्रिबुशन हेल्ट स्कीम, आईशमान सेंट्रल आम्ड पुलिस फोर्स अगर इस तरह की सेवाओं का फाइदा आपकी घर के बुजर्ग ले रहे हैं तो उन्हें आप्ट करना होगा यानि की एक विकल पर चुनना होगा या जिस योजना का फाइदा वो ले रहे हैं समझने के आवशक्ता है कि इसे लाब क्या-क्या मिलते हैं, जो इलाज के कुछ घटक है, सभी खर्चे उसमें शामिल है, वो भी आप बात ध्यान से सुन लीजे, टेस्ट करवाना शामिल है, ट्रीटमेंट करवाना शामिल है, कंसल्टेशन करवाना शामिल है, अस्पिताल में admit होने से पहले का खर्चा दवा और चिकिसा के लिए जो दवाएं होती हैं सामान होता है उसका खर्चा सामाने देखभाल या फिर गहन देखभाल क्या वशकता है अगर आपकी medical condition को देखते हुए diagnostic, lab test का खर्चा, surgery अगर जरूरत हो तो इसके लावा अस्पताल में ठहरने की सुविधा, खाने की सेवाएं और इलाज की दौरान अगर कुछ समस्याय आती है तो उनका खर्चा भी इस योजना के तहत वहन किया जाएगा और अस्पताल में भरती होने के बाद 15 दिनों तक की देखभाल का खर्चा भी इसमें इस योजना का एक हिस्सा है, महत्यपुन हिस्सा है, जो शामिल है इसके लावा देशवर में जो काम करने वाली 37 लाख आशा या आंगनवारी कारे करता हैं, उनके परिवारों को लाब देने के लिए भी इस योजना का विस्तार किया ग्या है इसी कड़ी को आगे बढ़ाते वे 70 साल या 70 साल से जादा 70 वर्ष की उम्र से जादा के जो बुजुर्ग है उन्हें इस योजना में शामिल किया गया है तो इस तरह से आईश्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग के योजना को विस्तार दिया गया है ताकि इस विकास की दोड़ में जो योजनाओं का फाइदा है वो हर श्रक्स तक पहुँचे और पंक्ती में खड़ा आखरी व्यक्ती भी इस योजना का फाइदा उठा सके और इसलिए हम कह रहे हैं कि लगातार हो रहा ये विस्तार आपके फाइदे के लिए है देश के फाइदे के लिए है और हर नाकरी को इसका फाइदा मिल रहा है तो अगर आपके भी घर में कोई है जिसकी उम्र 70 साल है या उसकी उम्र 70 साल से ज्यादा है तो उस तके वीडियो पहुँचाईए और उन्हें बताईए कि किस तरह से वो आईश्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोगी योजना का विस्तार का फाइदा ले सकते हैं आर यवाद